करने वाला हूं से है पाकिस्टानी डिर्मा वzie प्रपुरर इंडिया पहरे जादे चैनल इन पाकिस्तार में फ्रीर पर 20,000 लिन का Tapas — तो य। messing जु़ा जो रहे आज तो ऍा। बेंस हें और पैस से ख़स कुछ ए जिनक्या भी ऊ corazón रिखेंगा य। कि एक सबूत है कि पागिस्तानी ड्रामा जिंदिया हम कितने पसंद किये जाते हैं स्टार्ट करते हैं वीडियो को ले स्टार्ट डिली वीडियो ना हो असलावले को फ्रेंड्स मेरा नाम है सुमैर और आप देख रहे हैं सभी समैर यूट्यूब चैनल दोस्तों एक वक्त हुआ करता था जब पी टीवी के ड्रामे बेहत मकबूल हुआ करते थे और आठ बजे का सीरियल देखने के लिए इंडिया की सड़कें भी सुनसान हो जाती थी ऐसे ड्रामे जो लोगों के दिलों में घर कर जाते थे लेकिन फिर वक्त बदल गया और स्टार प्लस आ गया और स्टार प्लस के मसालेदार और धिशुम धा से भरपूर ड्रामे लोगों को बहुत पसंद आने लगे वो ना सिर्फ इंडिया में बलके पाकिस्तान में भी लोग बहुत शोग से देखने लग गए और यहां तक के पाकिस्तानी डिरेक्टर्स और प्रिडिसर इसी तर्स के ड्रामे बनाने लगे लेकिन फिर अकल को हाथ मारते वे पाकिस्तानी डिरेक्टर्स और प्रिडिसर ने सोचा क्यों ना पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की कोई हुई शिनाफ्त को वापिस लाया जाए और फिर इन्हों ने सोचा क्यों ना हकीकत की करीब कहानिया और बेहतरी नदाकारों से अदाकारी करवा कर उसी तर्स के ड्रामे दुबारा से बनाए जाएं और फिर ऐसे ड्रामे बनाएं गए जिन्हों ने ना सिर्फ पाकिस्तान में बलके इंडिया में भी रिकार्ड तोड बिजनस किया आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही ड्रामों के बारे में बताने जा रहा हूँ तो वीडियो शुरु करते हैं लेकिन उससे पहले आफ दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर दे और बेल आइकन पर पपी करना मत पुलिएगा तो चलिए वीडियो शुरु करते हैं दोस्तों हमसफर वो ड्रामा था जिसने माहरा खान और फवाद खान को रातो रात सुपर स्टार बना दिया। इससे पहले भी ये दोनों किली सारों से मुख्तलिफ ड्रामों और फिल्मों में काम कर चुके थे लेकिन जो शोहरत इनको इस ड्रामे से मिली वो किसी और से न मिल पाई और दोनों अदाकारों को अवाम में भी बहुत मक्बूलियत हासिल हुई इस ड्रामे के चर्चे ना सर्फ पाकिस्तान में थे बलकि सरहत पार भी इस ड्रामे को खूब पसंद किया गया सारा का सारा गफ्र घर ले आते हैं माई टाल आप किसी भी जोड़े में अच्छी लेखे लिए इस तरह क्या भी क्या स्टोडिया है यह कुल जर्दे की देग लिख लिए उस वक्त यूट्यूब का दोर नहीं था इसलिए इंडियन्स को ये सहुलत हासिल नहीं थी कि जब दिल चाहा पाकिस्तानी ड्रामे देख लिए इसलिए तब इंडियन टीवी डिपार्टमेंट ने खास तोर पर हम टीवी को रिक्वेस्ट की कि हम आपका ड्रामा हम सफर अपने टीवी चैनल पर चलाना चाहते हैं तब ये ड्रामा इंडियन आवाम ने देखा तो सब को पहली नजर में माहरा खान और फवाद खान से प्यार हो गया और शारू खान की सास ने भी ये ड्रामा देखा और शारू खान को मशवरा दिया कि अपनी अगली फिल्म में इस लड़की को हीरोईन देना और फिर ऐसा ही हुआ कि माहरा खान ड्रामा सीरियल हम सफर की शहरत के जरिये आखिर कार शारू खान की हीरोईन बन गई जिल्दगी गुलजार है दोस्तों ये वो ड्रामा था जिसकी मुनफरित कहानी और सादा अंदाजे बयाने सब के दिल जीती है इस ड्रामे ने ना सिर्फ एक बार फिर फवात खान को पाकिस्तान का मकबूल तरीन हीरो बनाया बलके सनम सेथ को भी खुल कर अपनी अदाकारी के जोहर दिखाने का मौका दिया इसके दावा आज के दो बड़े फिल्म स्टार शेहरियार मनवर और मनशा पाशा ने भी अपने केरियर का आगाज इसी ड्रामे से किया और पहले ही ड्रामे से सब को हैरान कर दिया हम सफर की तरह जिन्दगी गुलजार है को भी स्पेशल रिक्वेस्ट पर इंडियन टीवी चैनल जी जिन्दगी पर नशर किया गया इसके बाद ववाद खान की इंडिया में पॉपुलरिटी को देखते हुए कई बॉलिवोड फिल्मों में इनको हीरो के तोर पर लिया गया जब इंडियन अवाम से पूछा गया किया वज़ा है कि आप स्टार पलस के ड्रामों को छोड़ कर पाकिस्तानी ड्रामों को तरजी दे रहे हैं तो सबकर यही कहना था कि पाकिस्तानी ड्रामे ह toma होते हैं और इन ड्रामों की सादगी ही इनकी खपसूर्ती है और हम तंग आ गए हैं ड्रामों के डिशम डिशम डा और धूम ना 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 सुन सुन कर सनम सहीद को भी इंडिया से बेशुमार ओफर आई ताहम इनों ने इन में से एक को भी कबूल ना किया और इंडिया की बज़ाए पाकिस्तान में काम करने को तरजी दी दोस्तों मेरे पास तुम हो वो ड्रामा था जिसने हुआयों सेर की कोई हुई पहचान को इनको लुटा दिया था वो एक बार फिर पाकिस्तानी टेलिवीजन पर चा गए थे साथ ही साथ आईजा खान को भी शोहरत की नई बुलंदिया देखने को मिली ये वो पहला ड्रामा था जो पाकिस्तान के साथ साथ इंडिया में भी यूट्यूब पर ट्रेंडिंग पर रहता था इस ड्रामे की वज़ा से एर वाई डिजिटल पाकिस्तान का सबसे पहला 10 मिलियन सबस्क्राइबर्स हासिल करने वाला चैनल बना इस ड्रामे की वज़ा से खलीर रह्मान कमर को मिसाली शहरत हासिल हुई और वो मगरूर से मगरूरतर होते गए इस ड्रामे की मकबूलियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इसकी आखरी किस्त को सैनमा में चलाया गया और के दिन पहले ही सारे टिकेट्स बुक हो गई इस ड्रामे की डायलोग्स इंडिया में बहुत मशूर हुए और खास तोर पर दो टिके की औरत वाला डायलोग तो बेहद मकबूल हुआ और यहां तक के इस ड्रामे को कापी करके इंडिया वालों ने निया ड्रामा बना कर लगाया तो कापी की भी नहीं लेकिन इन अवाम ने इसको मेरे पास तुम हो की सस्ती कापी कहकर रिजेक्ट कर दिया खुदा और महबब दो वैसे तो फिरोज कान ड्रामा सीलिल खानी के जरीए इंडिया और पाकिस्तान में पहले से ही बेहत मकबूल हो चुके थे लेकिन खुदा और महबबत ने तो तारीखी रकम कर दी ये वो पहला पाकिस्तानी ड्रामा था जिसकी हर किस्त पर एक दिन में यूट्यूब पर 20-20 मिलियन व्यूज आना तो आम सी बात थी फिरोस खान के इंडियन फैंस ने तो इस ड्रामे को इतना पसंद किया कि इस ड्रामे की हर किस्त पाकिस्तान के साथ साथ इंडिया में भी ट्रेंडिंग पर रहती और इस ड्रामे के टोटल व्यूज दो बिलियन से भी ज़ादा हो गए और फिर प्रोडीूसर्स ने फिरोज खान की शान में एक शानदार पार्टी रखी जिसमें पूरे पाकिस्तान से बड़ी बड़ी स्लैविटीज ने शिर्कत की कुछ लोगों का ये भी कहना था कि इस ड्रामे की कहानी गिसी पिटी है लेकिन इसको नापसंद करने वाले इसको देखते भी जरूर थे और इस ड्रामे की मकबूलियत की इंतहा ये थी कि एक लड़का तो हकीकत में फिरोज खान वाला गेट अप करके अपनी नाकाम महबत के दुख में मजार पर जा बैठा नेक्स टेर ड्रामा सीरियल मेरे हम सफर दोस्तों फरहान सईद के तो वैसे ही इंडिया में पहले से बेशुमार फैंस थी क्यूंकि इन्होंने माजी में कहीं साल इंडिया में गुजारे और बॉलिवोड की फिल्मों के कहीं गाने भी गाए फरहान सेद की मेरे हम सफर में बिष्टरी रुमैंटिक आक्टिंग को देखकर सभी इन पर लट्टू हो गए हानियों और इनकी जोड़ी को बेहत पसंद किया गया और ये ड्रामा इंडिया में भी ट्रेंडिंग पर रहता परहान सेद का अपने इन्डियन फैंस के हवाले से ये कहना था कि इन्होंने इस ड्रामे को इतना प्यार दिया कि कभी अगर कोई यूट्यूब पर इसकी किस्ट लेट हो जाती तो इन्डियन फैंस मेरे सोशल मीडिया अकाउंट पर आकर मुझे मैसेज़िस करने लग जात और फिर इन सब को मुझे तसली देने के लिए पूस्ट लगानी पड़ती थी कि जरा सबर करो दोस्तो ड्रामा सीरियल तेरे बिनके तो क्या कहने इन्हों और वहाज की जोड़ी इनकी कैमिस्ट्री और इनके रूमेंटिक सीन इनकी नौप जोंग और इन सब चीजों ने त तो अगले पिछले सारे रिकॉर्ड ही तोड़ दिये और ये कहना गलत ना होगा कि ये पाकिस्तान की तारीक का सबसे पॉपुलर ड्रामा है और इस ड्रामे की बदोलत जियूमना और वहाज के तमाम इंट्रिव्यूज भी टॉप ट्रेंडिंग पर हैं तो दोस्तों ये थे वो पाकिस्तानी ड्रामे जिनों ने ना सिर्फ पाकिस्तान में बलके इंडिया में भी रेकॉर्ड तोड बिजनस किया और इनी ड्रामों में काम करने वाले फंकारों की अदाकारी को इतना जादा पसंद किया गया कि इंडिया के डिरेक्टर्स ने अप कहानिया नहीं दिखाई जाती थी बहुत सोबर और सुलजी वी कहानिया दिखाई जाती थी ड्रेसिंग बहुत अच्छी होती थी लेकिन आज के बहुत सारे ऐसे ड्रामे जिन में बहुत जादा वल्गेरिटी दिखाई जाती है बहुत कंदे सीन्स दिखाई जाते हैं बहुत ने देखा कि बहुत सारे ड्रामों में सबक अमोस कहानिया होती थी लेकिन आज के बहुत सारे ऐसे ड्रामे हैं जो डिरेक्टर्स ना जाने कौन से एजंडे को कौन से लोगों को खुश करने के लिए बनाते हैं करोणों रुपया लगाते हैं सिर्फ ये दिखाने के लिए कि ह हमें एडवांस होना चाहिए, हमें विल्गेरिटी को प्रोमोट करना चाहिए, लेकिन वो करोणों लगा कर भी उस तरह का मकाम हासिल नहीं कर बाते हैं, मेरा ये कहना है उन डारेक्टर्स और उन प्रोडीसर्स को, कि आप क्यों ना ऐसे ड्रामे बनाएं जैसे हम लोग देखना चाहते हैं, हमें ऐसी कहानिया दिखाएं जिससे हमारी नसल को कुई सबक मिल सके, जबके हमारी नसल को टीवी तो देखना ही नी चाहिए, क्यों नहीं देखना चाहिए? क्योंके हमारे ड्रामों में इस तरह की कहानिया इस तरह की चीजें और ऐसी ऐसी बाते लिखाई जा रही है जो कि आज कल के बच्चे देखते हैं और फिर वो सोचते हैं कि हम शाय दुनिया से बहुत बीचे हैं मैं ये चाहता हूं कि हमारे ड्रामों की कहानिया ऐसी हो कम से कम हमारे बच्चों को सीखने के लिए कुछ मिले क्या डिरेक्टर्स अपने बच्चों को खुद बिठा कर वो लड़की और लड़के के ऐसे सीन्स और ऐसी कहानी को दिखाते हैं क्या आप अपने बच्चों को वो एहम पेगाम यही था चाहे वो पाकिस्तानी सुनें चाहे वो इंडियन सुनें दोनों के लिए क्योंकि किसी के माबाब भी नहीं चाहेंगे कि उनकी उलाद गलत रास्ते पर चलें अपना ख्याल रखेगा और दौाओं में याद रखेगा सुमेर चोधी को दीज़े इसाज़त अल्लाफेश तोगो ज़िए आप इन आपको धिवा तूम उप्यारी दिखनी के से निवा धिए अब मेरे पास तूम के इन पहले ड्रामा अब दूख़ा जब स्टार्ट की उन में हमसुपर देखा है सबसे पहले मैंने देखा था मेरे पास तुमको जब बूर डिलीज हो रहा था जब चल रहा था तब तब मैंने एपिसोर्स आते गई और में देखता गया पहुत जवर्दस लगा था मुझे फिर इसके बाल मैंने देखना पन कर दिया मतलब मेरा इंट्रेस्ट पतानी क्यों कम हो किया या फिर मैं कुछ और काम हो में बजी हो गया अब मैंने स्टार्ट किया देखना तो अब मैं ऐसा अडिक्शन सा हो गया मेरे को कि अब मैं देखूं कुछ एक ड्रामा खदम होता है तो मैं को देखूं 5-6 episodes दिन में अब हमें उड्राम खदम और प्रकाम सनी हो फैस्ट प्रकाम को था आख चा अब मिलब को वह प्लाइद नहीं कोकि अगरे कुछ उन चीज़ों से जवाबर्दस तरीके देपिटिया और फिल्मों की टककर दे रहे हैं इंजिन फिल्मों को टककर दे रहे हैं वहां के टामाज बूत पब्लिक का में पागिस्तान में और ना विजनिस में बहुत हाई होता है लेविल का होता कुछ अदि आख वेडियर विए शब्सक्राइब को लूब ऐस निए विए निए भागिस्टान आख